नमस्कार। आज हम जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है संयुक्त राज्य अमेरिका की मक्का पेटी, Corn Belt Of U.S.A. आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर पुनः स्वागत है। मक्का पेटी के बारे में हम बात करें तो मक्का का स्थान संयुक्त राज्य अमेरिका में वही है जो चाय का श्रीलंका या रबर का मलेशिया में। अमेरिका में फार्म्स का भले ही कोई विशिष्ट प्रकार ना हो, परंतु मक्का विशिष्ट एवं परंपरागत रूप से अमेरिकन फसल ही है। संलग्न भूमि एवं उत्पादन मात्रा की दृष्टि से मक्का उत्तरी अमेरिका के खाद्यान्नों में प्रथम है। अनुमानतः यह संयुक्त राज्य अमेरिका में तीन चौथाई फार्म्स में बोई जाती है एवं गेहूं, जौ, राई एवं चावल आदि खाद्यान्नों में सम्मिलित रूप से लघु भूमि से कहीं अधिक भूमि इस अकेली मक्का फसल में संलग्न है। देश में खाद्यान्नों से होने वाली कुल आय का लगभग आधा भाग अकेली मक्का से प्राप्त होता है। मक्का उष्णकटिबंधीय फसल है जिसका मूल स्थान मध्य अमेरिका माना जाता है। यहाँ इसे रेड इंडियंस लोग बोया करते थे। यूरोपीय लोग यूरोपीय लोगों को इसका ज्ञान कोलंबस के द्वारा प्राप्त हुआ, जो अपने साथ यहाँ से मक्का के बीज ले गया था। बाद में यूरोपियन लोग आए और उन्होंने भी इस बाग इस नाम को प्रचलित रखा। भीतरी आंतरिक भागों में प्रवासी यूरोपीय लोगों की को सफलता का राज मक्का में ही निहित है। जो वन या घास साफ किए गए उनमें मक्का आसानी से पनप गया और उनके साथ ही इन भागों में प्रभावी लोगों का जमाव बढ़ता गया। पशुओं को चारा और मनुष्यों को भोजन प्रदायिनी यह फसल अगर उस समय इस संभाग में ना पनपी होती तो शायद अमेरिकन कृषि का स्वरूप भी कुछ और होता। नेक्स्ट हम बात करें मक्का पेटी का की स्थिति एवं विस्तार, locational location and extension of corn belt. संयुक्त राज्य अमेरिका कुछ अपवादों को छोड़कर मक्का दक्षिणी दक्षिणी में मैक्सिको की खाड़ी तथा उत्तर में महान झील प्रदेश एवं पश्चिम में ग्रेट प्लेन्स एवं पूर्व में अटलांटिक तट के मध्य स्थित लगभग समस्त आंतरिक निचले मैदानी भाग में पैदा की जाती है। अर्थात दुर्ग उत्तरी पश्चिमी भाग तथा पश्चिम में स्थित अर्धशुष्क भाग को छोड़कर मक्का की कृषि समस्त मिसिसिपी बेसिन तथा अटलांटिक तटवर्ती मैदान पट्टी में की जाती है। उत्पादन की सघनता एवं मात्रा की दृष्टि से इस भाग में मक्का में भारी भिन्नता मिलती है। इस भिन्नता का कारण मिट्टी की दशाएं, धरातल का स्वरूप एवं जलवायु दशाएं आदि हैं।
इस बड़े विस्तार वाले भाग के अंतर्गत एक ऐसा भाग है जहाँ मक्का की अत्यंत सघन कृषि की जाती है। इस भाग को मक्का पेटी कहते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका की मक्का पेटी सबसे विकसित एवं उपजाऊ कृषि पेटी है, जिसका विस्तार मध्य पश्चिमी तथा महान झील प्रदेश के दक्षिण में है। इसके अंतर्गत Ohio, Indiana, Illinois, Iowa, Nebraska, उत्तरी मिसौरी तथा दक्षिणी डकोटा, मिनीसोटा, विस्कॉन्सिन, मिशिगन राज्यों के दक्षिणी भाग सम्मिलित हैं। इस पेटी की लंबाई पूर्व पश्चिम लगभग 1450 किलोमीटर और चौड़ाई 250 किलोमीटर से 500 किलोमीटर के आसपास है। सामान्यतः इसका आकार आयताकार है। फार्मों का क्षेत्रफल लगभग 80 हेक्टेयर के आसपास है। फार्म स्टेट ही मालिक या मैनेजर आवास, श्रमिक आवास, कार्यालय तथा स्टोर हाउस होते हैं। फार्म पर ही विशेषकर डेयरी पशुगृह, सुअर, बाड़े, कुक्कुट उद्यम ऐसी हेतु आवास की व्यवस्था देखने को मिलती है। मक्के की कृषि के अंतर्गत देश का 80 प्रतिशत क्षेत्र संलग्न है, जो देश के कृषि उत्पाद का 28 प्रतिशत तथा 25 प्रतिशत आय का स्रोत है। फसल एवं पशुपालन की ऐसी सघनता विश्व की किसी अन्य पेटी में देखने को नहीं मिलती। यहाँ संयुक्त राज्य अमेरिका का पैंसठ प्रतिशत मक्का, 80 प्रतिशत सुअर, 25 प्रतिशत से अधिक गाय तथा भेड़ें व 20 प्रतिशत कुक्कुट एवं गेहूँ अल्फा अल्फा का उत्पादन होता है। इस प्रदेश की कृषि इसी विशेषता के कारण बेकर महोदय ने इसे the heart of American agriculture and the most important agriculture region in the world for its size कहा है। हम देख सकते हैं कि मक्का पेटी आयताकार रूप में है। सघन जो पेटी है वो Corn Belt है, वो येलो कलर से इसमें दिखाई गई है। नेक्स्ट हम बात करें भौगोलिक दशाएँ। मक्का पेटी की जो भौगोलिक दशाएँ हैं उनके इसके बारे में बात करें, ज्योग्राफिकल कंडीशन के बारे में बात करें। मक्का मेखला में फसल अप्रैल के अंतिम या मई के प्रथम सप्ताह में बोई जाती है। यद्यपि दक्षिणी भागों में खाड़ी तट के आसपास मक्का की बुवाई फरवरी मार्च में ही हो जाती है। वस्तुतः बुवाई का समय इस बात पर आधारित होता है कि अमुक क्षेत्र पाले से मुक्त कब होता है। धरातल का तापक्रम इस समय 21 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, जो पौधे के पनपने के लिए अत्यंत उपयुक्त माना गया है। पाला रहित अवधि मक्का मेखला में 140 से 180 दिन तक होती है।
मेखला के उत्तरी पश्चिमी भाग में यह औसतन 140 दिन रहता है, जबकि दक्षिणी भागों में 180 दिन पाले का कोई डर नहीं रहता। आदर्श रूप में लगभग 160 दिन ऐसे चाहिए जो पाले से मुक्त हों। इस अवधि में भिन्नता होती है। जून, जुलाई, अगस्त के महीनों में दिन का तापक्रम 28 डिग्री से 29 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। रात्रि में भी तापक्रम 21 डिग्री सेंटीग्रेड के नीचे नहीं जाता। ये दशाएँ मक्का के लिए आदर्श होती हैं, जो सौभाग्य से मक्का मेखला में प्राकृतिक रूप से विद्यमान है। मक्का के लिए वर्षा 75 से 100 सेंटीमीटर तक पर्याप्त है। <clears throat> नेक्स्ट बात करें हम मक्का पेटी में फसल सम्मिश्रण। इस पेटी में कृषि अर्थव्यवस्था मक्का व सुअर पालन पर आधारित है। इस क्षेत्र में मक्का की सफलता जंगल, चारे की उपलब्धता, अल्प अवधि में सूअरों का प्रौढ़ होना, न्यूनतम देखभाल, विस्तृत बाजार, प्रशीतन व कृषि मशीन आदि की सुविधा है। मक्का तथा मांस सम्मिश्रण के साथ ही इस पेटी में द्वितीय स्तर की फसलें सोयाबीन, जई, राई, घास, गेहूँ हैं। प्रादेशिक स्तर पर उपयुक्त फसलें भिन्न भिन्न भागों में पाई जाती हैं। जैसे द्वितीय स्तर पर सबसे महत्वपूर्ण फसल सोयाबीन है, जो इस पेटी के मध्यवर्ती भाग में मक्का की अपेक्षा अधिक क्षेत्र पर उत्पादित की जाती है। परिणाम स्वरूप इस भाग में मक्का सोयाबीन पेटी शब्द का प्रयोग होने लगा। इस प्रादेशिक आधार पर मक्का पेटी के फसल सम्मिश्रण को तीन भागों में रखा जा सकता है। पहला है उत्तरी भाग में मक्का जई घास। नंबर दो, दक्षिणी पूर्वी भाग में मक्का सोयाबीन। नंबर तीन, दक्षिणी पश्चिमी भाग में मक्का घास गेहूँ। उपयुक्त फसल सम्मिश्रण में क्षेत्रीय भिन्नता, तापमान, वर्षा की मात्रा, वर्धन काल आदि के कारण से मिलता है। नेक्स्ट हम बात करें मक्का पेटी में पशु सम्मिश्रण। मक्का का मुख्य उपयोग सुअर, गायों तथा कुक्कुट आदि के चारे के रूप में किया जाता है। सुअर मक्का पेटी का सबसे लाभप्रद पशु है। सभी पशुओं की तुलना में सुअर का प्रतिशत 40 से 60 प्रतिशत के मध्य है और आय का मुख्य स्रोत भी सुअर ही है। सस्य सम्मिश्रण की तरह पशु सम्मिश्रण में भी क्षेत्रीय भिन्नता मिलती है। क्षेत्रीय भिन्नता के आधार पर पशु सम्मिश्रण को निम्न भागों में बांटा जा सकता है। पहला है उत्तरी सीमांतीय भाग में सुअर के साथ दुग्ध पशु। नंबर दो, दक्षिणी पश्चिमी भाग में गाय मांस पशु। नंबर तीन, मध्य ओहियो में भेड़। और नंबर चार, मिलवाकी नगर के निकटस्थ भाग में कुक्कुट की प्रधानता है।
मक्का पेटी में फसल व पशु सम्मिश्रण। इस प्रकार मक्का पेटी की फसल एवं पशुपालन सम्मिश्रण के आधार पर निम्न भागों में विभाजित किया जा सकता है। पहला है मक्का, जई, सोयाबीन, सुअर, गाय, मांस। यह सम्मिश्रण पूर्व में पश्चिमी ओहियो से लेकर पश्चिम में आयोवा तक मिलती है। नंबर दो, मक्का, जई, घास, सुअर, डेयरी, पशु। उत्तरी इंडियाना, दक्षिणी मिशिगन एवं दक्षिणी विस्कॉन्सिन में यह सम्मिश्रण मिलता है। नंबर तीन, मक्का, सोयाबीन, सुअर, दुधारू पशु। यह सम्मिश्रण इस पेटी के उष्ण दक्षिणी मध्य भाग में मिलता है, जिसके अंतर्गत मध्य इलियन इलिनॉयस, पश्चिमी इंडियाना व ओहियो को सम्मिलित किया जाता है। नंबर चार, मक्का, गेहूं, घास, सुअर, मांस, पशु। यह सम्मिश्रण दक्षिणी पश्चिमी शुष्क भाग में मिलता है, उत्तरी पश्चिमी शुष्क भाग में मिलता है, उत्तरी मिसौरी, उत्तरी पूर्वी कंसास तथा दक्षिणी पूर्वी नेब्रास्का इस सम्मिश्रण का मुख्य राज्य है। नेक्स्ट है मक्का का उपयोग, यूज ऑफ कॉर्न। संयुक्त राज्य अमेरिका में इलिनॉइस, आयोवा व नेब्रास्का मक्का उत्पादन के अग्रणी राज्य हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका विश्व का सबसे बड़ा मक्का उत्पादक देश है। यह विश्व का छियालीस प्रतिशत मक्का उत्पादन करता है। यह प्रति हेक्टेयर उत्पादन 250 बुशल से अधिक है। अधिक उत्पादन का श्रेय उर्वरक, उन्नतशील बीज तथा अन्य तकनीकी सहायक उपकरण जैसे ट्रैक्टर, कंबाइन, हार्वेस्टर, ट्रक, वायुयान, कीटनाशक, दवा छिड़कने की मशीनें, अन्य जल पंप, अनेक जल पंप, पवन चक्की आदि के कारण है। मक्का का अधिकांश उपभोग देश में ही कर लिया जाता है। कुल उत्पादन का अट्ठानवे प्रतिशत पशुओं को खिलाने, आंशिक भोजन के रूप में तथा शेष अन्य भोजन अन्य उपयोग में लाया जाता है। अधिकांश मक्का सुअरों को खिलाया जाता है, जो मक्का पेटी में बड़ी संख्या में पाले जाते हैं। मक्का को खाकर सुअर शीघ्र मांसल हो जाते हैं, तब उनको बूचड़ खाने भेजा जाता है। यहीं पर इनका मांस डिब्बे में बंद कर विदेशों की बड़ी मात्रा में निर्यात किया जाता है। इस प्रकार मक्का अप्रत्यक्ष रूप से मांस के रूप में निर्यात किया जाता है, अर्थात इसके लिए कॉर्न ट्रेवल्स ऑन हॉग्स अंग्रेजी वाक्य प्रयुक्त होती है। इस पेटी के मुख्य केंद्रों में से प्रतिवर्ष मांस और चर्बी बड़ी मात्रा में विदेशों को निर्यात हो जाती है। शिकागो विश्व की सबसे बड़ी मांस मंडी इसी पेटी में स्थित है। इसके अतिरिक्त सेंट लुई, कंसास, ओमाहा आदि महत्वपूर्ण केंद्र हैं। जब मक्का को इकट्ठा करने के उपरांत नारकोफ, मॉन्ट्रियल, शिकागो आदि बंदरगाहों से निर्यात किया जाता है।
Thank you, धन्यवाद। इसी तरह मेरी वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।